दोस्तों, भारत सरकार ने एक नई सर्विस लॉन्च की है, इसका नाम है UPI 123 पे। आज हम इसके बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। Welcome to Curiously Education, मैं हूं PrashantMavani। I am sure आप यूपीआई का इस्तेमाल तो करते ही होंगे। इसके साथ जुड़ी हुई कुछ बेसिक डिटेल्स को जान लेते हैं। यूपीआई को पायलट बेसिस पर, यानी कि एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर 11 अप्रैल 2016 को लॉन्च किया गया था। फिर 25 अगस्त 2016 को ऑफिशियली यूपीआई का ऐप गूगल प्ले स्टोर पर लॉन्च हुआ एंड तब से ही हमारे देश में डिजिटल पेमेंट रेवोल्यूशन की शुरुआत हो गई। आज रिटेल पेमेंट सिस्टम की बात करें तो UPI is the largest system. आप जानकर हैरान हो जाएंगे, it is a very big amount के 76 ट्रिलियन रुपीस के ट्रांजैक्शंस इसी फाइनेंशियल ईयर में हुए और अभी ये फाइनेंशियल ईयर जो है इसमें लगभग 20 दिन और बाकी हैं। तो एक साल में आप देखिए 76 ट्रिलियन रुपीस जितने ट्रांजैक्शंस हुए। लास्ट ईयर का आंकड़ा देखिए, it was 41 trillion rupees. तो 41 और 76 के बीच में एक बहुत बड़ा गैप है। This means कि ये सिस्टम जो है वो एक्सपांड होती जा रही है, ये इसका ग्रोथ होता ही जा रहा है। और नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में सरकार ने टारगेट रखा है कि 100 ट्रिलियन रुपीस के ट्रांजैक्शंस जो है वो यूपीआई के माध्यम से हो। एनपीसीआई ने तो एक बहुत बड़ा लक्ष्य रखा है कि आने वाले 3 से 5 सालों के अंदर हर रोज यूपीआई प्लेटफॉर्म पर 1 बिलियन जितने ट्रांजैक्शंस होंगे। और सबसे बड़ी सफलता की बात तो यह है कि जब यूपीआई को लॉन्च किया गया था तो इसका मेन लक्ष्य यही था कि छोटे-छोटे जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, पचास रुपए वाला ट्रांजैक्शन, सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए, दो सौ रुपए जितने छोटे ट्रांजैक्शंस, तो ये ट्रांजैक्शंस कैश में ना हो, ये ट्रांजैक्शंस डिजिटल माध्यम से हो। तो ये चीज़ एक हद तक यूपीआई ने अचीव कर ली है, क्योंकि 50% जितने ट्रांजैक्शंस जो यूपीआई में हो रहे हैं वो दो सौ रुपीस या फिर उससे भी कम अमाउंट के हो रहे हैं। तो this itself indicates कि UPI is a big success. अब सरकार ने UPI123Pay को क्यों लॉन्च किया है इसके बारे में बात करते हैं। आगे बढ़े उससे पहले you can get in touch with me via Instagram, Facebook, Twitter. You can join my Telegram channel as well. दोस्तों, क्या आपने मेरे Motivational Podcast को सुना है? नहीं सुना है तो चेकआउट Curiously Forever. ये सभी बड़े पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल हैं। मेरी दो चैनल्स हैं, एक है Curiously Education, एक है Curiously Forever. दोनों को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लेक्चर अगर आपको पसंद आए तो इसको दूसरे लोगों के साथ शेयर जरूर करें। वीडियो पसंद आए तो hit the like button as well. और इस वीडियो के बारे में आपका क्या रिव्यू है कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। तो अब बात करते हैं UPI123Pay के बारे में। दोस्तों, स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि जो यूपीआई की सर्विस जो हम सब इस्तेमाल करते हैं, I am sure आप में से ज्यादातर 95% लोग जो है वो स्मार्टफोन का ही इस्तेमाल कर रहे होंगे। तो स्मार्टफोन पर ही यूपीआई की फैसिलिटी अवेलेबल है। फीचर्स फोन यूज करने वाले, जो कीपैड वाले फोन आते थे जो पहले हम यूज करते थे, तो ऐसे यूजर्स जो हैं वो यूपीआई की सर्विसेज को अभी तक यूज़ नहीं कर पा रहे थे, इसका लाभ नहीं उठा पा रहे थे, लेकिन finally Reserve Bank of India ने यह तय किया है कि एक नई सर्विस UPI 123 Pay को लॉन्च किया जाए और इसके माध्यम से अब होगा ये कि फीचर फ़ोन यूज़ करने वाले यूज़र्स जो हैं वो भी यूपीआई के ट्रांजैक्शंस कर पाएंगे। हमारे देश में पता है 40 करोड़ लोग ऐसे हैं जो फीचर फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं और अब UPI 123 Pay की वजह से अब ये सारे लोग जो हैं वो भी यूपीआई की सर्विस को यूज़ कर पाएंगे। छोटे बड़े ट्रांजैक्शंस जो हैं वो अपने फीचर फ़ोन से ही कर पाएंगे। इसके लिए अपना ये फ़ोन बेचकर उनको स्मार्टफोन खरीदने की ज़रूरत नहीं रहेगी। UPI 123 सर्विस के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स, कैसे आप इसको सेट कर सकते हैं, बहुत ही इजी है। आपकी स्क्रीन पर ए टू ई स्टेप्स हैं, मैं आपको क्विकली समझा देता हूं। सबसे पहले आपको यूपीआई आईडी क्रिएट करना पड़ेगा, तो इसके लिए आप स्टार नाइन नाइन हैश डायल कीजिए। फिर उसके बाद आपको आपकी जो बैंक है उसका नाम सिलेक्ट करना है, वहां पर आपको ऑप्शंस दिखाएंगे। उसके बाद आपका जो डेबिट कार्ड है उसके लास्ट सिक्स डिजिट्स आपको एंटर करने हैं और आपके कार्ड का जो एक्सपायरी नंबर है वो एंटर करना है and that's it, you are done. उसके बाद फाइनली आपको अपना जो भी यूपीआई पिन है वो आप सेट कर सकते हैं and you are ready to go. आपका अकाउंट यूपीआई आईडी जो है ये सेट हो गया। अब इसको यूज कैसे करें? इसको यूज करने के लिए let's say आपको किसी को पेमेंट करना है तो आप आईवीआर नंबर, ये वाला नंबर जो है वो सेव करके रख सकते हैं। आप इस नंबर पर कॉल कीजिए, फिर आईवीआर मेनू जो है वो आपको बताएगा कि आपको लैंग्वेज कौन सी यूज़ करनी है। इसके साथ साथ जो बैंक है, आपकी जो बैंक इसमें लिंक्ड है उस बैंक को आपको सिलेक्ट करना है। ये सारी डिटेल्स जो हैं वो कंफर्म करने के लिए आपको वन प्रेस करना है। उसके बाद press one to send money to money by using your mobile number. और फिर जो व्यक्ति है जिनको आपको पैसे पे करने हैं तो उस व्यक्ति का मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है और सारी डिटेल्स जो है वो कंफर्म करनी है एंड that's it, आपकी अमाउंट जो है वो ट्रांसफर हो जाएगी। ऑफ कोर्स आपको यूपीआई पिन डालना पड़ेगा। जब आप यूपीआई पिन डालेंगे तो ट्रांजैक्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। बहुत सारी सर्विसेज जो हम स्मार्टफोन में यूज करते हैं ये सारी सर्विसेज आपको मिलेगी, जैसे कि आप अपने दोस्तों को, परिवार के लोगों को पेमेंट ट्रांसफर कर पाएंगे, अपने जो भी बिल्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी, गैस बिल्स एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें पे कर पाएंगे। आपका फास्टैग जो है इसको रिचार्ज करवा सकते हैं, मोबाइल फ़ोन के बिल्स पे कर सकते हैं, आपका बैंक अकाउंट जो है इसकी बैलेंस और ये सारी चीज़ें भी आप इसमें चेक कर सकते हैं। और UPI 123 Pay जो है इसके चार ऑप्शंस है, चार तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एक तो यह है कि आपके फीचर फ़ोन में भी कुछ सिंपल ऐसे ऐप्स होते हैं, वो भी ऐप आप इंस्टॉल कर सकते हैं और स्मार्टफोन में जो फीचर्स अवेलेबल हैं वो सारे फीचर्स का इस्तेमाल कर पाएंगे। फिर दूसरी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, let's say कि आप कोई दुकान में गए तो दुकानदार जो है उसका मोबाइल नंबर जो उनके यूपीआई आईडी के साथ जुड़ा हुआ है तो उस नंबर पर आप मिस कॉल देकर भी पेमेंट कर सकते हैं। फिर एक इंटरैक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स सिस्टम है तो वॉइस के माध्यम से भी आप एक सिक्योर्ड कॉल करेंगे, कॉल के माध्यम से भी आप पे कर पाएंगे। और एक नई टेक्नोलॉजी है जिसको कहते हैं प्रॉक्सिमिटी साउंड बेस्ड सिस्टम, तो एक प्रकार से आप कॉन्टैक्टलेस विदाउट इंटरनेट आप पेमेंट जो है वो कर पाएंगे। फ़ोन जो है वो उसको नज़दीक लेकर जाएंगे तो भी पेमेंट जो है वो हो जाएगा। ये कुछ लिमिटेड जगहों पर होगा, लेकिन ये भी एक ऑप्शन है। तो ये टोटल चार तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो क्या ये सर्विस लॉन्च कर दी, सो दैट्स इट, क्या अब इसके ऊपर और कुछ कार्य करना पड़ेगा? The answer is yes. अब जो फाइनेंशियल सेक्टर हैं, बैंक्स हैं, राइट, फाइनेंशियल वर्ल्ड के साथ जुड़ी हुई जो कंपनीज हैं, तो उनको अब खास करके हमारे देश के जो ग्रामीण विस्तार में रहने वाले जो लोग हैं, कस्टमर्स जो हैं, उनको एजुकेट करना पड़ेगा। उनके अंदर एक डिजिटल लिटरेसी आपको क्रिएट करनी पड़ेगी, आपको उनको समझाना पड़ेगा। आप बैंक में जाएंगे तो बैंक में कुछ पोस्टर्स लगाए जा सकते हैं, फिर सरपंच जो हैं या फिर जो ग्रास रूट लेवल के लोग जो हैं उनको एजुकेट करके भी आप दूसरे लोगों को ये एजुकेशन या फिर जो लिटरेसी है इसके साथ जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन पास कर सकते हैं। मैं तो ये भी कहूँगा कि छोटे छोटे गाँवों में जो एक दो किराने की स्टोर्स होती हैं तो वहाँ पर जाकर भी आप लोगों को जो किरान किराने की स्टोर का जो दुकानदार है उसको आप एजुकेट कर दीजिए, और वहाँ पर ट्रांजैक्शन करने के लिए अगर लोग आएंगे, कुछ चीज़ें खरीदने के लिए आएंगे, तो वो भी डिजिटल पेमेंट जो है वो एक्सेप्ट कर पाएंगे। खास करके feature phone का इस्तेमाल जो है वो बुजुर्ग लोग करते हैं और ऐसे लोग करते हैं जो इतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उनको उनकी लैंग्वेज में उनको आसानी से समझ में आ जाए, कुछ शॉर्टकट्स दिखानी है, ये सारी चीज़ें जो हैं उनको समझानी पड़ेगी। और बैंक के लिए भी अच्छा होगा। देखिए, बैंक में छोटे छोटे पैसे उठाने के लिए जो हैं, जो कस्टमर्स जाते हैं, तो बहुत सारे कस्टमर्स को अब बैंक जाना नहीं पड़ेगा, एटीएम भी जाना नहीं पड़ेगा, राइट, वो feature phone का इस्तेमाल करके ही ट्रांजैक्शंस कर पाएंगे। तो बैंक्स जो हैं अब उनके पास जो एक्स्ट्रा समय बचेगा तो वो कुछ क्वालिटेटिव एक्टिविटीज़ के लिए बैंक भी ये समय का इस्तेमाल कर पाएगी। जैसे मैंने आपको बताया कि विलेज पंचायत, पोस्ट ऑफिसेज, फिर जो ग्रास रूट लेवल की अथॉरिटीज़ हैं उनके माध्यम से भी लोकल लैंग्वेज में आप लोगों को समझा सकते हैं, इसके बारे में ज्ञान दे सकते हैं। और ये भी किया जा सकता है कि स्कूल और कॉलेजेस में बच्चों को जो प्रोजेक्ट वर्क दिया जाता है उसमें ये दिया जाए कि आप गांव-गांव जाएंगे और वहाँ पर जो लोग हैं उनको ये सिस्टम के बारे में समझाएंगे। इसी के साथ क्योंकि अब बहुत सारे लोग जो हैं वो इस सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे, अभी बहुत सारे लोग कर रहे हैं, लेट्स होप कि जितने 40 करोड़ feature phone user हैं तो उसमें से 30 करोड़ लोग अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो you can imagine कि हर रोज़ कितने ज़्यादा ट्रांजैक्शंस होंगे और कितने सारे लोग जो हैं वो डिजिटल पेमेंट का इस्तेमाल करेंगे। तो सिस्टम को बचाने के लिए सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ऑपरेशनल रिस्क कम हो, इसको लेकर भी सरकार को कोई इंस्टीट्यूशन जो है वो क्रिएट करना चाहिए। कुछ समय पहले रिजर्व बैंक ने ये कहा था कि एक न्यू अम्ब्रेला एंटिटी जो है पेमेंट सिस्टम के लिए क्रिएट की जाएगी, तो ऐसी कुछ एंटिटीज क्रिएट करनी चाहिए। हमें ये भी देखना होगा कि इसको हम डिसेंट्रलाइज करें, सिर्फ एक जगह पर ये एंटिटी होगी तो इससे नहीं चलेगा, आपको हर एक राज्य में इसकी कुछ ऑफिसेज जो है वो भी खोलनी पड़ेगी ताकि अगर कोई प्रॉब्लम्स हो रहे हैं तो वो उसी लेवल पर प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व किए जा सके। लेकिन so far we can say कि एक बहुत ही अच्छा डिसीजन है, एक बहुत नया फीचर या फिर सर्विस लॉन्च की है और इससे जो एक ट्रांजैक्शन, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस जो है वो तो इंक्रीज होंगे ही, डिजिटल फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, इसी के साथ साथ जो एक वित्तीय समावेशन है, फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है वो भी इससे काफ़ी अच्छी तरीके से हो जाएगा। So that's everything from my side dear friends. जाते जाते एक छोटा सा प्रश्न पूछना चाहता हूँ, बताइए कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना जो है वो कब हुई थी? ये आपको डेट बतानी है, ये आंसर जो है वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Do check out my motivational podcast. Please do subscribe to my channel, share the lecture, hit the like button, stick your review in the comment section. I'll see you soon with one more interesting topic. Till then, stay curious, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.